दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड अर्थात DSSB में नर्सिंग ऑफिसर, फार्मासिस्ट और अन्य पदों पर वैकेंसी निकाल दी गई है। नर्सिंग ऑफिसर के पदों की हम बात करें तो अच्छे पद हैं इस बार पिछले बार की तुलना में। 1507 पद नर्सिंग ऑफिसर के और फार्मासिस्ट के 318 पदों पर ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं योग्यता क्या रहने वाली है, सिलेबस क्या रहने वाला है, ऑनलाइन जो फोरम है कब से शुरू होने वाले हैं, संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। तो आइए दोस्तों बताते हैं। सबसे पहले ये नोटिफिकेशन आप लोग देखिए, वैकेंसी नोटिस एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो चार ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस। तो सबसे पहली बात तो दिल्ली सरकार की ये वैकेंसी है और DSSB के तहत ये वैकेंसी निकाली गई है, जो चयन बोर्ड है दिल्ली सरकार का। इसके जो फोरम हैं तेरह फरवरी से शुरू होंगे, ठीक है, तेरह फरवरी से शुरू होंगे और तेरह जो मार्च है वो इसकी लास्ट डेट होगी एप्लीकेशन रिसीव्ड करने की। तेरह फरवरी से तेरह मार्च ऑनलाइन आवेदन इसमें भरे जाएंगे, ऑनलाइन ही फॉर्म भरा जाएगा, DSSB की वेबसाइट से आप लोग भर सकते हैं। अब दोस्तों जो फार्मासिस्ट की वैकेंसी है उसकी टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की मैं बात करूं थ्री वन एट, तीन सौ अट्ठारह फार्मा की वैकेंसी है, ठीक है। उसमें भी कैटेगरी वाइज किसको कितनी मिल रही है वो देखिए, जनरल की छियानवे, ओबीसी की छियानवे, एससी की इक्कीस, एसटी की चालीस, ईडब्ल्यूएस की पैंसठ, टोटल तीन सौ अठारह। ये जो एक्स मैन की हैं और स्पेशली एबल्ड जो पर्सन है उनकी हैं। Nursing officer health and family welfare, और यहाँ पर देखिए दोस्तों पंद्रह सौ सात एनओ की हैं। नर्सिंग ऑफिसर कितनी है, पंद्रह सौ सात वैकेंसी है, जिसमें से आप लोग देखेंगे जनरल कैटेगरी के सात सौ चौबीस हैं, ओबीसी के चार सौ पैंतालीस हैं, एससी के एक सौ पंद्रह हैं, एसटी के एक सौ छः हैं और ईडब्ल्यूएस की एक सौ सत्रह हैं और ये दिव्यांग अभ्यर्थियों के फिफ्टी हैं। तो पंद्रह सौ सात ये वैकेंसी हैं। उसके साथ दोस्तों इसमें इन्होंने रिसोर्स सेंटर कोऑर्डिनेटर आया की वैकेंसी निकाली है, इक्कीस हैं। कुक की भी अठारह वैकेंसी हैं, कुक फीमेल की चौदह वैकेंसी है, ट्रांसलेटर की दो वैकेंसी हैं, सेक्शन ऑफिसर एचआर की चार वैकेंसी हैं। तो टोटल अट्ठारह सौ छियानवे पद हैं, लेकिन हम बेसिकली नर्सिंग ऑफिसर और फार्मासिस्ट को बताने वाले हैं आप लोगों के लिए। अब साथियों ये तो पदों की बात हो गई। फोरम की डेट है तेरह फरवरी से तेरह मार्च, ठीक है दोस्तों, तेरह फरवरी से तेरह मार्च, ठीक है ना साथियों, ये फोरम की डेट है। अब आगे बात करते हैं दोस्तों इसके क्वालिफिकेशंस की। तो देखिए जो फार्मेसी की वैकेंसी है उसकी क्वालिफिकेशन बी फार्मा होगी, क्या बी फार्मा, और उसके साथ में ten plus two science stream से पास आउट होने चाहिए आप लोग। क्या टेन प्लस टू विज्ञान वर्ग से और साथ में बी फार्मेसी, और उसके साथ में आप लोगों के पास जो लाइसेंस है वो होना चाहिए, ठीक है, यानी कि रजिस्ट्रेशन जो फार्मेसी का है वो approved diploma in pharmacy from the institute recognised by the pharmacy council of India, ठीक है साथियों, टेक्निकल में ये है। ये एक्सपीरियंस वगैरह इसमें कुछ नहीं चाहिए कि भाई कोई एक्सपीरियंस वगैरह है। अच्छी वैकेंसी है, अट्ठारह अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की है, बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस सौ जी पी की है। अच्छा वेतनमान यहाँ पे मिल जाता है। फार्मासिस्ट की एज लिमिट की मैं बात करूँ तो अठारह से लेकर तीस वर्ष, और उसके साथ में relaxable S C S T O B C department candidates ex men P H, इनको यहाँ पर छूट भी दी जाएगी, ठीक है साथियों। तो ये हो गई फार्मासिस्ट की बात। अब बात कर लेते हैं नर्सिंग ऑफिसर की। नर्सिंग ऑफिसर के लिए देखिए दोस्तों, ten plus two pass out, साथ में A grade certificate in nursing from a recognise institution, A grade nurse का सर्टिफिकेट हो, या फिर थर्ड नंबर पर जो क्वालिफिकेशन दी गई है सर्टिफिकेट इन मिडवाइफरी, यानी कि G N M B S C दोनों ही एलिजिबल होंगे इसमें। Speak to able to speak Hindustani fluently, यानी कि हिंदी भाषा आप लोगों को पढ़नी आनी चाहिए, लिखनी आनी चाहिए, ये है। एक्सपीरियंस इसमें नहीं दिया गया है, ये मैं पिछली बार के नोटिफिकेशन के आधार पर एक्सपीरियंस वाली बातें बता रहा हूँ। अभी क्या है, डिटेल्ड नोटिफिकेशन नहीं आया है, डिटेल्ड नोटिफिकेशन नहीं आया है, पिछले नोटिफिकेशन के बिहाफ पर बता रहा हूँ। हो सकता है इस बार कुछ चेंज मिले, हो सकता है चेंज ना मिले, तो जैसे डिटेल नोटिफिकेशन आएगा हम आपका फिर से जानकारी लेकर के आएंगे। फिलहाल पिछले नोटिफिकेशन के आधार पर देखिए ये योग्यता है और उसके साथ एक्सपीरियंस वगैरह इसमें नहीं चाहिए था। इसका जो वेतनमान है काफ़ी अच्छा है, छियालीस सौ ग्रेड पे की वैकेंसी, काफ़ी अच्छा वेतन मतलब मिलेगा इसमें। और इसमें जो एज है बत्तीस वर्ष से कम हो, ठीक है, बत्तीस वर्ष से कम होनी चाहिए, ये यहाँ पर इसमें बताया गया, और इसमें भी छूट वगैरह दी जाएगी। अब ये तो हो गई जो पिछले नोटिफिकेशन के आधार पर मैंने आपको एक मोटा मोटी तौर पर बताया एज, हो सकता है एज इस बार ज़्यादा भी हो। और एक और महत्वपूर्ण जो बात है नर्सिंग ऑफिसर में अस्सी बीस वाला जो उस तरीके से एम्स में है वो इसमें लागू है या नहीं, वो भी डिटेल नोटिफिकेशन आने पर ही पता चलेगा, ठीक है। तो पिछले नोटिफिकेशन के भी आप पर बता रहा हूँ, पिछली बार जो वैकेंसी की संख्या थी वो लगभग एक हज़ार चौरासी के आसपास थी, तीन सौ चार सौ पद बढ़ाए थे, पहले छः सौ चौरासी निकाली गई थी जो दो हज़ार अठारह का नोटिफिकेशन की बात कर रहा था मैं, और उसके बाद इसको उन्नीस में रिवाइज किया गया था, तो एक हज़ार प्लस पोस्ट हो गई थी उसमें, ठीक है। लेकिन इस बार पंद्रह सौ सात पद है नर्सिंग ऑफिसर के। अब आगे बात करने वाले हैं दोस्तों, जो इसमें सिलेबस वगैरह होता है वो क्या होता है। देखिए जर्नल अवेयरनेस आने वाली है, ठीक है दोस्तों, जर्नल अवेयरनेस इसमें आने वाली है आप लोगों के लिए। और यहाँ पर न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड आने वाले हैं, ठीक है दोस्तों, ये यहाँ पर इनके चीज़ें बताई गई हैं जो आप लोगों के आने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, ये इस तरीके का सिलेबस है। General awareness, mental ability, reasoning, numerical aptitude, ये देख सकते हैं आप लोग। ठीक है, ये पिछले बार का जो सिलेबस था वो आप लोगों के लिए है। एमसीक्यू आने वाले हैं आप लोगों को फ्रॉम द सब्जेक्ट, दो पेपर इसमें होने वाले हैं, सेक्शन ए और सेक्शन बी। ठीक है साथियों, तो ये देख सकते हैं आप लोग, एमसीक्यू होंगे one mark each from the subject concern. Section A में क्या आएगा, general awareness, general intelligence, reasoning, arithmetical यानी कि गणित आएगा, test of Hindi language and comprehension, test of English language and comprehension. ठीक है, बीस बीस मार्क्स के ये पाँच टॉपिक्स आने वाले हैं। ठीक है साथियों, और उसके साथ में सेक्शन बी में आप लोगों के लिए होने वाला है ये आप लोगों का एमसीक्यू होने वाला है, यानी कि सब्जेक्ट से रिलेटेड, जैसे नर्सिंग ऑफिसर का जो आप लोगों ने पढ़ा उसके बारे में। ठीक है, 200 सवाल 200 नंबर के और टू आवर्स की अवधि आप लोगों को मिलेगी। ठीक है, और इसमें जो नेगेटिव मार्किंग है वन फोर्थ होती है। ठीक है दोस्तों, वन फोर्थ, जीरो पॉइंट पच्चीस ईच रॉन्ग आंसर पर काट लिए जाएंगे। ठीक है ना, तो ये है पूरी इसकी जानकारी। तो जैसे इसका डिटेल में आएगा वो आप लोग देखें। तो बत्तीस साल से कम एज होनी चाहिए, रिलैक्सेशन भी है, अट्ठारह साल से ज़्यादा हो, बत्तीस से कम हो, और उसके साथ में या तो आप जीएनएम पास आउट हो या फिर बीएससी पास आउट हो। ठीक है, ये योग्यता वगैरह है। बाकी डिटेल्ड नोटिफिकेशन आने पर आपको पता चल जाएगा कि इसका एक्चुअल में और कौन सी कौन सी चीज़ें, क्या बदलाव है, क्या चेंज है, क्या चेंज नहीं है, वो सारी चीज़ें डिटेल नोटिफिकेशन आने पर पता चलेगा। अब डिटेल नोटिफिकेशन कभी भी रिलीज किया जा सकता है, यानी कि तेरह फरवरी से पहले डिटेल्ड नोटिफिकेशन जो है वो यहाँ पर जारी किया जा सकता है। तेरह फरवरी से फॉर्म शुरू होंगे, तेरह मार्च जो है इसकी अंतिम तिथि होने वाली है। ठीक है साथियों, तो ये जानकारी थी। पंद्रह सौ सात अच्छी वैकेंसी है। आप लोग लास्ट डेट का या फॉर्म की भरने की डेट का इंतजार किए बगैर अपनी तैयारी तो शुरू कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के आधार पर अपने कम से कम सब्जेक्ट को तैयार कर सकते हैं। ठीक है साथियों, तो ये जानकारी थी और बाकी मैं सारी चीज़ें बता दूंगा। ये आया वगैरह में क्या चीज़ें मांगी गई हैं, फीमेल कुक वगैरह में, ट्रांसलेटर में, इन पर भी बात कर लेंगे जब डिटेल नोटिफिकेशन आएगा। फिलहाल आप लोग नर्सिंग ऑफिसर और फार्मासिस्ट, तो तीन सौ अठारह फार्मासिस्ट की और पंद्रह सौ सात है नर्सिंग ऑफिसर की हैं। अच्छा मौका इस बार पिछले बार की तुलना में अच्छी वैकेंसीज हैं, अच्छा वेतनमान है और इसमें नौकरी का जो स्थान है वो आप लोगों का दिल्ली रहने का, ठीक है भाई, दिल्ली ही रहेगा, यानी दिल्ली सरकार के जो अस्पताल हैं उनमें आप लोगों की इसमें जॉब लगाई जाएगी।
और ये ऑल इंडिया वैकेंसी होगी। क्या होगी? ऑल इंडिया वैकेंसी होगी। कहीं के अभ्यर्थी भी इसमें आवेदन कर सकेंगे। ऑल इंडिया वैकेंसीज इसमें रहने वाली है। तो जो भी नर्सिंग पास आउट अभ्यर्थी हैं या फिर फार्मेसी के पास आउट अभ्यर्थी हैं, वो तैयार रहें, अपनी तैयारी को शुरू कर दीजिए अगर नहीं किया अभी तक तो। और दिल्ली सरकार में अगर नौकरी चाहते हैं तो आप लोगों के लिए गोल्डन चांस है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। इस मौके का फ़ायदा ज़रूर उठाएं आप लोग, ठीक है ना साथियों। तो ये जानकारी थी आप सभी के लिए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। ये शॉर्ट नोटिफिकेशन जो है आप लोगों को हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जय हिंद, जय भारत।